क्या सच में उर्फी जावीद को दुबई में किया गया था डीटेन और क्या ये डीटेन उनके कपड़ों को लेकर किया गया था वेल पिशले दो दिनों से ये न्यूज काफी हाइलाइटेड है सबको पता है कि उर्फी आजकल दुबई में है और वो कुछ शूट भी कर रही है लेकिन जब अचानक से खबर आई कि उर्फी को उनके रिवीलिंग कपड़ों की वज़े से डीटेन कर लिया गया है तो सभी हो गये शौक लेकिन इस बात में कितनी सच्चाई है ये किसी को नहीं पता था वैसे तो उर्फी ने इस बात पर तुरंट कोई रियक्शन नहीं दिया था लेकिन अब इस बात को लेकर उर्फी का बयान सामने आ चुका है उर्फी ने अपना बयान जारी करते हुए कहा है today, the police had arrived to stop the shoot because of some issues at the location. There was a time till when we were allowed to shoot as it was a public place. The production team didn't accident the timing, hence we had to leave. It had nothing to do with my clothes at all. We short the remaining part the next day, so it was all sorted. वेल देर से ही सही उर्फी ने अपना बयान जारी कर दिया इतना ही नहीं उर्फी सोशल मेडिया पर काफी एक्टिव थी थोड़े थोड़े टाइम में उर्फी का सोशल अकाउंट अपडेट हो रहा था तरह तरह के स्टोरीज भी पोस्ट हो रही थी और उसी में उर्फी चले कोई बात नहीं आखिरकार उर्फी ने ये क्लैरिफाइग कर ही दिया कि वो डीचेन नहीं हुई थी बलकि शूट रुका था लेकिन किसी और रीजन की वज़ा से अबूद्ध ये ये जर रीचेन किसी और रुका ये क।